नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप बहुत अच्छे होंगे और तैयारियां भी आप लोगों की बहुत अच्छे से चल रही होंगी। तो चलिए बेटा हम स्टार्ट करते हैं second practice set utilization of electrical energy का। इल्यूमिनेशन का हम यहाँ पर देखेंगे कुछ और क्वेश्चन। तो जैसा कि पिछली क्लासेस में हमने इल्यूमिनेशन के बारे में पढ़ा था और वहाँ पे हमने लाइट के बारे में पढ़ा, उसके साथ साथ डिफरेंट टाइप्स ऑफ लाइट्स हमने देखी कि विजिबल लाइट रेज क्या है, अल्ट्रा वायलेट क्या है, इंफ्रारेड क्या है। तो ये सारे लाइट रेज, रेडियो वेव्स का वेवलेंथ क्या है और इसमें अगर देखा जाए तो ह्यूमन आई मोस्ट सेंसिटिव किसके लिए होंगी। तो ये सारी चीज़ें हमने पिछली क्लासेस में डिस्कस कर ली थी। अब हम आज की क्लास में देखेंगे कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन जिससे हमारे आगे का कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए। तो होप सो आपने पिछली क्लासेस अच्छे से ली गई ली होंगी और उसकी प्रैक्टिस भी आपने की होगी। तो चलिए यहाँ पे अगर देखें तो आज की क्लासेस में क्या-क्या हम डिस्कस करने वाले हैं। तो हम आज की क्लासेस में भी वही जनरल टर्म यूज़ जो है इल्यूमिनेशन में जो यूज़ होते हैं उनके बारे में डिस्कशन करेंगे। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो इन जनरल टर्म्स में डिफरेंट टाइप्स ऑफ फैक्टर्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि illumination factor क्या है, सॉरी रिडक्शन फैक्टर क्या है, उसके साथ साथ maintenance factor, depreciation factor, space height ratio. तो ऐसे डिफरेंट फैक्टर्स आज हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बेटा शुरू करते हैं, एक मोटिवेशनल कोट से अपनी शुरुआत करते हैं। जब मंजिल करीब हो तो मेहनत ज़बरदस्त करना, जीत निश्चित है तुम्हारी, बस तुम अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहना। मीन्स एग्ज़ाम काफ़ी नज़दीक आ गया है तो आप मेहनत जो है वो बहुत ही अच्छे ढंग से करो और अगर आप अपनी पढ़ाई में व्यस्त रहते हो अप टू द एग्जामिनेशन तो डेफिनेटली आपकी जीत जो है निश्चित है, आपका सिलेक्शन पक्का है। तो चलिए आते हैं, शुरू करते हैं अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा कि the ratio of lumen, the ratio of lumen reaching at working plane to the lumen emitted by the source. मतलब कि जो ल्यूमेन जो है वर्किंग प्लेन पे पहुंच रहा है और जो ल्यूमेन हम क्या कर रहे हैं सोर्स के द्वारा इमिट कर रहे हैं, इनका रेशियो क्या कहलाएगा। तो आप समझ सकते हो कि इसको हम क्या बोल सकते हैं। जब भी आप कोई काम कर रहे हो तो आप जहाँ पे जिस पर्टिकुलर प्लेन पे आप काम करते हो इस प्लेन को हम बोलते हैं वर्किंग प्लेन। तो जैसे आपके पास एक टेबल लैंप है, सपोज टेबल लैम्प क्या करता है कि जो भी आपकी लाइट वो बल्ब इमिट करता है वो उसको चाहेगा कि सारा का सारा कहाँ पे आ जाए, वर्किंग प्लेन पे। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है बिकॉज एनवायरमेंटल कंडीशन अलग-अलग होने के हिसाब से हमेशा ये होता है कि जो लैम्प में के थ्रू जो इमिट हो रहा है लाइट, वो लाइट सारा का सारा आपके वर्किंग प्लेन पे आ जाए तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। लेकिन जितना भी आपके वर्किंग प्लेन पे मिल रहा है आपको उसी का आप उसी लाइट का यूटिलाइजेशन करते हैं किसी भी काम को परफॉर्म करने के लिए। तो जो utilization factor है वो क्या है? Utilization factor is the ratio of lumen reaching at the working plane to the lumen emitted by the source. Means कि जो utilization factor है वो कितना ल्यूमेन आपकी वर्किंग प्लेन पे पहुंच रहा है और कितना ल्यूमेन आपके सोर्स ने इमिट किया, इनका रेशियो कहलाता है। तो आंसर यहाँ पे बेटा क्या हो जाएगा, यहाँ पे आंसर डी है, utilization factor. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे डी हो जाएगा, utilization factor. लेकिन इसके साथ साथ जैसा कि हमारा ये है कि ये प्रैक्टिस सीरीज है, ये प्रैक्टिस बैच है ऑल इन वन, तो यहाँ पे बाकी ऑप्शंस को भी हमें वन बाय वन देखना होगा। तो सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर रिडक्शन फैक्टर की, कि रिडक्शन फैक्टर क्या होता है। तो यहाँ पे फर्स्ट बेटा हम डिस्कस करने वाले हैं रिडक्शन फैक्टर की। अगर हम बात करें कि हमारा रिडक्शन फैक्टर क्या होगा, रिडक्शन फैक्टर जिसको हम रिप्रेजेंट करेंगे आर एफ से, तो आर एफ बराबर होता है M S C P divided by M H C P. मतलब रिडक्शन फैक्टर हमेशा क्या होगा, एम एस सी पी और एम एच सी पी का रेशियो होता है, इसी को हम रिडक्शन फैक्टर कहते हैं। अब आपके दिमाग में आएगा कि यार ये एम एस सी पी और एम एच सी पी क्या है। तो एम एस सी पी की अगर हम बात करें बेटा, तो इसको हम बोलते हैं mean spherical, mean spherical candle power, mean spherical candle power. इसका मतलब क्या है इसको हम समझेंगे। नाम से ही पता चल रहा है मीन कैंडल पावर है और यहाँ स्फेरिकल टर्म लग रहा है, that means in all the direction. तो हम ये कह सकते हैं कि एमएससीपी क्या है, it is, it is average candle power, average candle power in all direction, in all direction. कहने का मतलब कि सभी दिशाओं में जो आपका एवरेज कैंडल पावर होता है वही आपका एमएससीपी कहलाता है, एमएससीपी कहलाता है। अगर हम बात करें कि एमएससीपी कितना होगा, तो कैंडल पावर है ना यार, कैंडल पावर कितना होगा, that is equals to number of lumen divided by कितना लार्जेस्ट सॉलिड एंगल होगा, फोर पाई। तो यही कैंडल पावर है। कैंडल पावर आपको पता है ल्यूमेन पर यूनिट स्टेरेडियन होता है, तो कितना हो जाएगा, number of lumen divided by four pi, यही आपका कैंडल पावर होगा, एम एस सी पी होता है। अब हम दूसरा देखें तो दूसरा हमारा है एम एच सी पी, जिसको हम बोलते हैं mean horizontal, mean horizontal candle power, candle power. तो मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर, इसका मतलब क्या है कि अगर हम बात करें तो ये भी एक एवरेज कैंडल पावर ही होगा in all the direction, but यहाँ पे हॉरिजॉन्टल टर्म का मतलब है कि in horizontal plane only, horizontal plane पर सभी दिशाओं में जितना भी आपका एवरेज कैंडल पावर होगा उसी को एमएचसीपी कहते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं it is, it is average candle power, average candle power In all direction, in all direction on horizontal plane, on horizontal plane. तो बेटा हम ये कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल प्लेन पर सभी दिशाओं में जो आपका एवरेज कैंडल पावर होगा, औसत कैंडल पावर, वही क्या कहलाएगा, एमएचसीपी कहलाएगा। तो रिडक्शन फैक्टर क्या है, एमएससीपी और एमएचसीपी का रेशियो है। तो हमेशा ध्यान रखना है रिडक्शन फैक्टर को कैसे याद रखेंगे। तो यार याद रखने का एक सबसे रामबाण तरीका यहाँ पे देखिए, ये किसी भी भिन्न में आप देखोगे एक अंश होता है, एक हर होता है। ऊपर वाला अंश कहलाता है, नीचे वाला हर, मतलब एक न्यूमरेटर है, एक डिनोमिनेटर है। तो यहाँ पर देखिए एच से क्या होता है, एच का मतलब होता है हर, तो इसलिए आप आसानी से याद रख सकते हो कि हर नीचे रहेगा, that means mean horizontal candle power. तो हिंदी मीडियम के बच्चों को आसानी से पता चल जाएगा यार हर क्या है, तो हर का मतलब डिनोमिनेटर है, बस इतना ध्यान रखना है इंग्लिश मीडियम वाले। तो आर एफ रिडक्शन फैक्टर बराबर M S C P upon M H C P हो जाएगा। क्लियर है बेटा? आई थिंक इसमें कोई भी डाउट आपको नहीं होनी चाहिए। अगर आपसे पूछा जाए यहाँ पर कि एक होता है एम एच एस सी पी, इसको क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं mean hemispherical, hemispherical candle power, candle power, mean hemispherical candle power. तो नाम से ही पता चल रहा है हेमीस्फेरिकल, तो कहने का मतलब कि केवल और केवल हम क्या करेंगे, हेमीस्फेयर में देखेंगे, in all the direction in the hemispherical surface. तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो इसका जो M H C P, M H S C P होगा वो किसके बराबर होगा, नंबर ऑफ ल्यूमेन या टोटल ल्यूमेन डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा, हेमीस्फेयर है तो कितना एंगल हो जाएगा, टू पाई। तो ये हो जाएगा आपका number of lumen divided by two pi, M H S C P हो जाएगा। क्लियर है बेटा? तो आई थिंक ये तीनों चीज़ें आपको पता चल गई होंगी, रिडक्शन फैक्टर भी पता चल गया होगा। तो पहला तो ये ऑप्शन गलत हो गया, रिडक्शन फैक्टर नहीं है। अब हम दूसरे पे आते हैं, lamp efficiency. सेकेंड ऑप्शन अगर देखा जाए कि lamp efficiency कितनी होगी बेटा, तो lamp efficiency क्या है पहले इसको हम समझेंगे। तो नाम से ही पता चल रहा है कि एफिशिएंसी, एफिशिएंसी क्या होता है, आउटपुट और इनपुट का रेशियो। किसी भी लैंप के केस में आउटपुट क्या होगा, लैंप के केस में आउटपुट हमेशा लाइट होगा कि कितना ल्यूमिनस फ्लक्स वो प्रोड्यूस कर रहा है। और अगर देखें इनपुट क्या है, तो इनपुट जो इलेक्ट्रिकल पावर वो कंज्यूम कर रहा है। तो lamp efficiency की अगर हम बात करें बेटा तो क्या होगी lamp efficiency अगर देखा जाए तो lamp efficiency को हम बोल सकते हैं रेडिएंट एफिशिएंसी भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको, रेडिएंट एफिशिएंसी। क्या बोलेंगे lamp efficiency का दूसरा नाम, रेडिएंट एफिशिएंसी। इसको हम क्या लिख सकते हैं, it is defined as, it is defined as, defined as number of lumen, Number of lumen per watt, ध्यान रखना है number of lumen per watt, मतलब कि जो भी आपका नंबर ऑफ ल्यूमेन है पर यूनिट वॉट पे वही क्या कहलाएगा, lamp efficiency. तो इसको किसमें मेजर करेंगे, इसको हम हमेशा मेजर करते हैं किसमें, ल्यूमेन पर वॉट में। तो lamp efficiency की यूनिट क्या होती है बेटा, ल्यूमेन पर वॉट होती है। कहने का मतलब क्या है कि किसी भी लैंप के द्वारा कितना ल्यूमेन इमिट हो रहा to the power consume by it, मतलब वो लैंप ने कितना पावर कंज्यूम किया ये उसका इनपुट है, और वो कितना ल्यूमेन क्या कर रहा है, प्रोड्यूस कर रहा है, ये उसका आउटपुट है। तो हम ये कह सकते हैं कि जो lamp efficiency होगी वो number of lumen emitted by the lamp to the power consume by it, यही lamp efficiency कहलाती है। तो lamp efficiency भी हमें पता चल गई या रेडिएंट एफिशिएंसी भी। नेक्स्ट अगर देखा जाए तो यहाँ पर ये तो आंसर नहीं होगा, ये भी गलत है। maintenance factor की बात करें कि बेटा maintenance factor क्या होगा, तो यहाँ पे एक टर्म आया हुआ है maintenance factor. Maintenance factor, तो जब भी हम maintenance factor की बात करें तो कब ऐसा होता है, हमें मेंटेनेंस की ज़रूरत कब पड़ती है? हमें ज़रूरत तब पड़ती है बेटा जब कोई भी चीज़ें आपकी जो परफेक्टली क्लीन है, जब नई नई चीज़ें हैं, जब एनवायरनमेंट आपका परफेक्टली क्लीन है, तो आपका इल्यूमिनेशन जो मिल रहा है, और उसके बाद अगर देखें नॉर्मल वर्किंग कंडीशन में कुछ एटमॉस्फेरिक इफेक्ट के कारण आप देखेंगे कि उस तरह का इल्यूमिनेशन आपको नहीं मिलता है, तो यही रेशियो जो कहलाता है maintenance factor. Maintenance factor क्या है, तो हम ये कह सकते हैं कि बेटा maintenance factor is a ratio of illumination under normal working condition to the illumination when all the things are perfectly clean। मतलब कि ये रेशियो है, अनुपात है किसका, वो इल्यूमिनेशन जो नॉर्मल वर्किंग कंडीशन में है डिवाइडेड बाई वो इल्यूमिनेशन जब सारी चीज़ें परफेक्टली क्या हैं, क्लीन है। तो maintenance factor बराबर हम लिख सकते हैं, बराबर क्या होगा, illumination, illumination under, under normal working condition, normal working condition divided by illumination, divided by illumination when all things are perfectly clean, when all things are, things are perfectly, perfectly clean. Clear है बेटा? तो यही क्या कहलाएगा, maintenance factor. और नॉर्मली अगर देखा जाए तो maintenance factor जो है वो वेरी करता है कहाँ से कहाँ तक, 0.8 से लेके ज़ीरो, सॉरी, 0.5 से लेके 0.8 तक आपका maintenance factor वेरी करेगा। क्लियर है, इसमें कोई भी डाउट नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब केवल इतना सा है कि जब आपका एनवायरनमेंट परफेक्टली क्लीन होगा तो वहाँ पर अगर देखा जाए 100% इल्यूमिनेशन हो रहा है, तो जब भी नॉर्मल वर्किंग कंडीशन में देखा जाए तो ये 50 से लेके 80% तक ही इल्यूमिनेशन आपका रहेगा। तो इसीलिए ये वेरी करता है 0.5 से लेके 0.8 तक।
तो यहाँ पे maintenance factor भी आपका आंसर नहीं होगा। लास्ट आंसर है utilization factor. और utilization factor क्या है, कितना हम जो ल्यूमेन है उसको यूटिलाइज कर पा रहे हैं, मतलब क्यों कि, और वही ल्यूमेन हम यूटिलाइज करेंगे बेटा जो आपके वर्किंग प्लेन पे रीच करेगा। तो हम क्या लिख सकते हैं, utilization factor क्या है, अगर हम बात करें यहाँ पर utilization, utilization factor U F से रिप्रेजेंट करेंगे बराबर, तो हम ये लिख सकते हैं कि lumen, lumen reaching on, reaching on working, working plane divided by, divided by number of lumen emitted by, emitted by the source और लैम्प। क्लियर है? तो ये आपका utilization factor हो जाएगा। तो I think यहाँ पे आपको सारी चीज़ें पता चल गई कि utilization factor, और अगर मैं आपसे पूछूँ कि utilization factor एक से बड़ा होगा या कम होगा, तो हमेशा यार जो सोर्स होगा या लैंप होगा वो ज़्यादा लाइट इमिट करेगा, बट आपके रूम में सरफेस पे वो लाइट हमेशा क्या रहेगी, कम रहेगी। तो utilization factor जो है हमेशा लेस देन क्या होता है, वन होता है। ये दोनों चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे आपको क्या-क्या चीज़ें पता चली बेटा। रिडक्शन फैक्टर क्या होता है, एमएससीपी और एमएचसीपी का रेशियो होता है। एमएससीपी क्या होता है, एवरेज कैंडल पावर है सभी दिशाओं में। एमएससीपी बराबर number of lumen upon four pi होता है। एमएचसीपी क्या होता है, ये मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर है। कहने का मतलब कि हॉरिजॉन्टल प्लेन पर सभी दिशाओं में जो एवरेज कैंडल पावर होगा। M H C S C P क्या होगा, मीन हेमिस्फेरिकल कैंडल पावर, और यहाँ पर ये number of lumen upon two pi होता है। lamp efficiency क्या है, इसको हम रेडिएंट एफिशिएंसी भी कहते हैं, and it is defined as the number of lumen per watt. तो यूनिट क्या होगी, ल्यूमेन पर वॉट में। maintenance factor क्या है, इल्यूमिनेशन जब नॉर्मल वर्किंग कंडीशन में है डिवाइडेड बाय इल्यूमिनेशन जब सारी चीज़ें पूरी तरह से क्लीन है, और इसका जो वैल्यू होगा वो पॉइंट फाइव से पॉइंट एट वैरी करेगा। Utilization factor बेटा क्या है, U F less than one होता है, और ये जब ल्यूमेन आपका वर्किंग प्लेन पे जो पहुँच रहा है डिवाइडेड बाई ल्यूमेन जो कि आपके सोर्स या लैम्प जो है इमिट कर रहे हैं। तो चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे आंसर इस क्वेश्चन का आपको समझ में आ गया होगा कि आंसर क्या है, utilization factor. नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देखते हैं बेटा। The ratio of horizontal distance between two lamps to the mounting height of the lamp above the working plane is called. कहने का मतलब यहाँ पर ये कह रहा है कि दो, दो लैंप आपके किसी सीलिंग से माउंट है, उन दोनों लैंप के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हम बोलते हैं horizontal distance between two lamp, divided by working plane से ये देखना है कि कितना आपका ये माउंटेड है, कितना ऊपर माउंटेड है, ये हाइट देखनी है। तो नॉर्मली अगर देखा जाए तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है डिवाइडेड बाई इनकी माउंटिंग हाइट, तो इसको हम बोलते हैं space height ratio. क्या बोला जाता है बेटा, space height ratio. तो यहाँ पर ये क्या गिवन है, ये गिवन है हमें स्पेस height ratio given है, इसको हम लिखते हैं एस एच आर। तो बेटा जो space height ratio होगा वो क्या होगा, नाम से ही पता चल रहा है, रेशियो है किसका, स्पेस और हाइट का। ध्यान से रखना, कैसे किस तरह से याद रखना है, ये रेशियो है किसका, स्पेस और हाइट का। तो स्पेस आप देख रहे हो क्या है space, horizontal, horizontal distance, horizontal distance between two lamp, between two lamps. और हाइट क्या है, यहां पर लिख सकते हैं माउंटिंग हाइट। कौन सी हाइट है ये, mounting height of lamp above, above working plane, above working plane. तो यहाँ पे space height ratio आपको पता चल गया कि space height ratio क्या होगा, horizontal distance between two lamps divided by mounting height. आपको याद रखने का तरीका केवल इतना है, स्पेस मतलब दोनों के बीच की horizontal distance divided by height. तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा, space height ratio correct answer है। अब बात आती है कि यहाँ पे केवल आंसर ही हमें नहीं देना है, यहाँ पर तीन ऑप्शन ऐसे हैं जिनको हमें बहुत अच्छे से समझना होगा। एक है depreciation factor, एक है waste light factor और एक है रिफ्लेक्शन फैक्टर। तो बेटा सबसे पहले यहाँ पे हम समझेंगे रिफ्लेक्शन फैक्टर के बारे में कि रिफ्लेक्शन फैक्टर क्या होता है। अगर हम बात करें यहाँ पे रिफ्लेक्शन फैक्टर की, तो रिफ्लेक्शन फैक्टर के केस में आप देखिए, सपोज ये आपका कोई सरफेस है और इस सरफेस पे कोई लाइट क्या हो रही है, इंसिडेंट हो रही है, तो इसको हम बोलेंगे इंसिडेंट, इंसिडेंट लाइट। क्या बोलेंगे बेटा इसको, इंसिडेंट लाइट। जैसे सूर्य का प्रकाश जो है वो आपके सरफेस पे क्या हो रहा है, पड़ रहा है, और किसी सरफेस पे पड़ रहा है तो उसको हम क्या बोल रहे हैं कि ये लाइट इंसिडेंट हो रही है, गिर रही है, तो इसको हम बोलेंगे इंसिडेंट लाइट। और जब भी आप देखें कि सरफेस क्या करेगा, कुछ ना कुछ लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा और कुछ लाइट को क्या कर देता है, रिफ्लेक्ट कर देता है। तो जो लाइट आपकी रिफ्लेक्ट हो रही है इसी को हम बोलते हैं रिफ्लेक्टेड। क्या बोलते हैं बेटा, रिफ्लेक्टेड लाइट। तो हमें पता चल गया कि रिफ्लेक्टेड लाइट मतलब जो सरफेस पे आके रिफ्लेक्ट हो जाती है उनको क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्टेड लाइट। तो जो रिफ्लेक्शन फैक्टर होगा आर एफ, वो क्या है, रेशियो है किसका, रिफ्लेक्टेड वेव या reflected light divided by incident light, incident light. तो रिफ्लेक्टेड लाइट और इंसिडेंट लाइट का जो रेशियो है, इसी रेशियो को आप क्या बोलते हैं, इसी रेशियो को हम कहते हैं रिफ्लेक्शन फैक्टर। तो रिफ्लेक्शन फैक्टर क्या है, रिफ्लेक्टेड वेव और इंसिडेंट वेव का रेशियो है। नेक्स्ट, अगला हम देखेंगे यहाँ पर depreciation factor और waste light factor. तो अब हम देखते हैं यहाँ पर डेप्रीशिएशन, डेप्रीसिएशन, depreciation factor. तो depreciation factor अगर डीएफ से रिप्रेजेंट करें, किससे, डीएफ से, तो ये कितना होता है, it is the reciprocal of maintenance factor. याद रखना है depreciation factor हमेशा maintenance factor का क्या होता है बेटा, हमेशा maintenance factor का रेसिप्रोकल होता है। हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं कि depreciation factor की जो वैल्यू होती है वो लगभग लगभग अगर देखा जाए तो 1.25 से लेके 2 तक वैरी करती है। तो depreciation factor हमेशा रेशियो होता है, 1 अपॉन maintenance factor होता है, रेसिप्रोकल ऑफ maintenance factor, और इसकी वैल्यू जो होती है वो 1.25 से लेके 2 तक वैरी करेगी। नेक्स्ट अब हम देखेंगे waste light factor. अगर हम बात करें waste light factor की, तो waste light factor क्या होगा इसको हम समझते हैं। Waste light factor W L F, बेटा नाम से ही पता चल रहा है waste light factor, कहने का मतलब कि नॉर्मली किसी एरिया को आपको क्या करना है, इल्यूमिनेट। जैसे आपको किसी रूम में इल्यूमिनेशन चाहिए तो आप पहले उसका क्या करते हो, थ्योरेटिकल कैलकुलेशन करते हो कि हाँ इसमें इतनी इल्यूमिनेशन की हमें रिक्वायरमेंट होगी, इतने ल्यूमेन की हमें रिक्वायरमेंट है अगर इस एरिया को इल्यूमिनेट करना है, तो आप सबसे पहले इसका थ्योरेटिकल कैलकुलेशन करते हो। लेकिन होता क्या है कि प्रैक्टिकली हमेशा आपको ज़्यादा ल्यूमेन की ज़रूरत पड़ जाती है। तो ये हमेशा ध्यान रखना है कि जो waste light factor है वो क्या है, वो रेशियो है किसका, lumen required to illuminate an area divided by जो हमने थ्योरेटिकल कैलकुलेशन किया था to illuminate the same area. और ये हमेशा इसकी वैल्यू आप देखेंगे ग्रेटर देन 1 आती है। इसका रीजन क्या है कि कुछ पार्ट ऑफ लाइट जो है वो आपके एटमॉस्फेयर में क्या हो जाती हैं, वेस्ट हो जाती हैं, जो कि एटमॉस्फेरिक कंडीशंस के द्वारा, एटमॉस्फेरिक पार्टिकल्स के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती हैं। तो हमेशा ध्यान रखना है कि जो waste light factor है वो क्या है, वो एक रेशियो है। किसका रेशियो है, जब प्रैक्टिकल कंडीशन में आप देख रहे हो कि इस एरिया को इल्यूमिनेट करने के लिए कितना ल्यूमेन की जरूरत है, डिवाइडेड बाई थ्योरेटिकल कंडीशन में जो आपने कैलकुलेशंस किया है कि सेम एरिया को एलिमिनेट करने के लिए हमें कितने ल्यूमेन की रिक्वायरमेंट है। तो waste light factor कितना हो जाएगा बेटा, that is equals to the ratio of, ratio of lumen required, required to illuminate, to illuminate an area divided by, divided by theoretical lumen, theoretical lumen calculated, theoretical lumen calculated to illuminate, To illuminate the same area, illuminate the same area. Clear है? तो ये waste light factor होगा। अगर देखा जाए कि जो waste light factor होता है बेटा, हमेशा अगर आपका ऑब्जेक्ट जो है वो इरेगुलर होगा देन उसके लिए 1.5 होता है। 1.5 फॉर इरेगुलर ऑब्जेक्ट, इरेगुलर ऑब्जेक्ट। और अगर हम बात करें रेक्टेंगुलर एरियाज के लिए तो ये 1.2 हो जाता है, 1.2 for rectangular areas, rectangular areas. Clear है? तो ये सारे पॉइंट्स आपको ध्यान में रखने होंगे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो क्या-क्या चीज़ें हमें पता चली। space height ratio क्या होता है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस बिटवीन दो lamp divided by mounting height of lamp. दूसरा रिफ्लेक्शन फैक्टर क्या होता है, reflected light to the incident light. तीसरा अगर बात करें waste light factor क्या होता है, waste light factor मतलब जो ल्यूमेन आपको रिक्वायर्ड है किसी भी एरिया को इल्यूमिनेट करने के लिए डिवाइडेड बाई जो हमने थ्योरेटिकल कैलकुलेशन किया हुआ है कि हाँ इतने ल्यूमेन सेम एरिया को इल्यूमिनेट करने के लिए रिक्वायर्ड हैं। Waste light factor हमेशा 1.5 होता है फॉर इरेगुलर ऑब्जेक्ट एंड 1.2 होता है for rectangular areas. Depreciation factor क्या होता है, वन अपॉन maintenance factor होता है और depreciation factor जो है 1.25 से लेके 2 तक वैरी करेगा। maintenance factor आपको हमने ऑलरेडी बता दिया है बेटा कि maintenance factor जो है वो 0.5 से लेके 0.8 तक वैरी करता है। तो चलिए आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, तो यहाँ पर आप देखोगे अगला क्वेश्चन ये है कि excessive light which causes discomfort, excessive light which causes discomfort and eye fatigue is called. मतलब ये कह रहा है कि वो एक्सेसिव लाइट जिसके द्वारा हमें आंखों पर डिस्कम्फर्ट होता है और आई फटीग भी हो जाता है, उसको हम क्या कहते हैं। तो बेटा एक चीज़ आप समझिए कि नॉर्मली अगर देखा जाए तो हमारी आंखों में एक होता है आयरिश, और ये आयरिस अपनी मसल्स के कारण प्यूपिल के साइज़ को कंट्रोल करता है। इसकी साइज़ को बड़ा कर देगा, इसकी साइज़ को छोटा कर देता है। मतलब कि जो भी लाइट आपकी आ रही है उस लाइट को प्यूपिल क्या करता है, अपने साइज़ में चेंज करके कंट्रोल करता है और उसको रेटिना पे फोकस करता है। तो कभी-कभी ऐसा होता है कि जब आप किसी रास्ते में जा रहे होगे और उधर से कार आ रही है और वो कार क्या कर रही है, उसकी बहुत तगड़ी रोशनी है उसकी हेडलाइट से, जो कि आपकी आंखों को क्या कर सकती है, डैमेज कर सकती है। आंखों में जो रेटिना है अगर वो डायरेक्टली वो लाइट पड़ जाए तो वो उसको डैमेज कर सकती है रेटिना को। तो इस रेटिना को बचाने के लिए आपका प्यूपिल क्या करेगा, वो साइज़ को कम कर लेगा with the help of muscle of the iris, और जैसे ही साइज़ को कम करेगा तो ये अब कम लाइट जो है वो आपकी रेटिना पर पड़ेगी और आपका रेटिना डैमेज होने से बच जाता है। तो यही चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि एक्सेसिव लाइट को कंट्रोल करने के लिए आप देखते हैं कि प्यूपिल आपका क्या हो रहा है, अपनी साइज़ को कंट्रोल कर रहा है, चेंज कर रहा है साइज़ में।
तो इसीलिए कभी आप रात में देखें तो ये जो साइज़ होता है प्यूपिल का वो बढ़ जाता है। जब आप दिन में देखेंगे जहाँ लाइट ज़्यादा है तो प्यूपिल का साइज़ क्या हो जाता है, कम, ताकि आपकी कम रोशनी को वो क्या कर सके, रेटिना पर फोकस कर सके और आपको ऑब्जेक्ट विजिबल हो सके। अब बात आती है यहाँ पर एक्सेसिव लाइट की। तो ये जो बहुत एक्सेसिव लाइट है जिसके कारण हमें डिस्कम्फर्ट हो रहा है, इसी को हम बोलते हैं चमक या इसी को हम कहते हैं glare. तो glare क्या है, यहाँ पे आंसर जो हो जाएगा वो आंसर क्या होगा हमारा, glare. तो अगर कोई पूछे कि glare है क्या, तो आप बुलाओगे excessive light which causes discomfort and eye fatigue, या ये भी हो सकता है और इंटरफियरेंस और इंटरफियरेंस इन विजन, हमारे विजन में क्या प्रोड्यूस कर दे, एक इंटरफेरेंस प्रोड्यूस कर दे, is called as, is called glare. इसको क्या बोला जाता है, glare बोला जाता है। और हिंदी में इसको क्या बोलते हैं बेटा, हिंदी में इसको हम चमक कहते हैं। अब बात ये, अब बात आती है कि बाकी सारे ऑप्शंस को देखने की। पहला यहाँ पर ऑप्शन ए देखा जाए तो ल्यूमिनेंस है। तो बेटा ल्यूमिनेंस या brightness ये दोनों सेम होते हैं। ये दोनों क्या हैं, ये दोनों आपके सेम हैं। मतलब अगर हम बात करें ल्यूमिनेंस की, किसकी बात करें बेटा, यहाँ पर हम बात करें अगर ल्यूमिनेंस की, ल्यूमिनेंस या इसी को हम क्या बोलते हैं, brightness बोलते हैं। याद रखना है कि brightness क्या है, नॉर्मली अगर देखा जाए तो ये भी एक इल्यूमिनेशन की तरह ही है, लेकिन इल्यूमिनेशन में आपका सरफेस एरिया है, यहाँ पर यही सरफेस एरिया एक प्रोजेक्टेड एरिया बन जाता है। तो हम क्या कह सकते हैं, ल्यूमिनेंस क्या है, ल्यूमिनेंस इज, ल्यूमिनेंस क्या है बेटा, अगर हम ल्यूमिनेंस की बात करें तो ल्यूमिनेंस को हम बोल सकते हैं luminance is, luminance is the luminous flux, luminous flux, flux emitted by, emitted by a source, by a source or surface per unit, per unit projected area, projected area. तो यही क्या कहलाएगा आपका, हमेशा ल्यूमिनेंस कहलाएगा या brightness कहलाएगा। इसको कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, बी से रिप्रेजेंट करते हैं। और यहाँ पर कई बार पूछा जा चुका है कि यूनिट ऑफ ल्यूमिनेंस, तो जब भी हम बात करेंगे यूनिट ऑफ ल्यूमिनेंस या brightness की बेटा, तो यहाँ पर यूनिट जो है इसकी कई सारी हो सकती हैं। जैसे इस यूनिट हो सकता है इसका नीट, नीट को हम किस में मेज़र करते हैं, इसको हम मेज़र करते हैं कैंडल पर मीटर।
स्क्वायर में इसकी यूनिट हो सकती है स्टेप, इसको हम मेज़र करते हैं आपके कैंडल पर सेंटीमीटर स्क्वायर में, या इसी की एक और यूनिट होती है बड़ा इंपॉर्टेंट और ये भी पूछा जा चुका है, इसकी ये यूनिट होती है लैम्बर्ट। क्या होती है? लैम्बर्ट। और याद रखना ये लैम्बर्ट किस में होता है? ये हमेशा होता है आपके ल्यूमेन पर सेंटीमीटर स्क्वायर में। तो अगर आपसे पूछे कि लैम्बर्ट किसकी यूनिट है तो आप बोल सकते हैं ये ल्यूमिनेंस की यूनिट है और एक लैम्बर्ट बराबर कितना? एक lumen per centimetre square. Nit step ये भी इसकी क्या है? यूनिट है कैंडेला पर मीटर स्क्वायर या कैंडेला पर सेंटीमीटर स्क्वायर। लास्ट आपको पता है इल्यूमिनेशन। इल्यूमिनेशन क्या है बेटा? अगर हम इल्यूमिनेशन की बात करें तो आपको पता है इल्यूमिनेशन की जो यूनिट होती है वो किस में होती है? ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर, या इसी को हम क्या बोलते हैं? लक्स बोलते हैं। तो लक्स बोलते हैं, यही क्या कहलाता है? इल्यूमिनेशन। मतलब जब भी कोई लाइट किसी सरफेस पे गिरती है तो ये फिनोमिना क्या कहलाता है? इल्यूमिनेशन। और आपको पता है कि जो इल्यूमिनेशन होता है भाई, वो इल्यूमिनेशन को हम किस फॉर्मूले से लिखते हैं? ई बराबर number of lumen per surface area, और इसका यूनिट क्या हो जाता है? ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर और लक्स। जब भी इल्यूमिनेशन मेजर होता है तो इल्यूमिनेशन को हम कैसे मेजर करते हैं? Illumination is measured by lux meter, measured by lux meter. अगर कोई पूछे कि इल्यूमिनेशन को किस तरह से मेजर किया जाता है तो इसको लक्स मीटर से हम मेजर कर सकते हैं। तो ल्यूमिनेंस या brightness एक है, इसका यूनिट आपको मैंने बता दिया। यूनिट क्या है? इसका यूनिट है कैंडेला पर मीटर स्क्वायर। और उसके साथ साथ अगर देखें एक लैम्बर्ट बराबर एक ल्यूमेन पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। Glare क्या है? वो एक्सेसिव लाइट है जिसके कारण हमें डिस्कम्फर्ट होता है या आई फटीग होता है या हमारे विजन में इंटरफेरेंस आता है। इसी को हम क्या बोलते हैं? Glare बोलते हैं या चमक बोलते हैं। चलिए आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है बेटा? Specific consumption by lamp is measured in. याद रखना कभी-कभी एग्जाम में ऐसा होता है हमारे साथ कि कुछ चीज़ें हमें पता ही नहीं चलती। जैसे सपोज ये चीज़ आपको नहीं आ रही है कि यार सर ने स्पेसिफिक consumption तो पढ़ाया नहीं है, लेकिन यार अगर आप ध्यान से देखो तो सर ने बाकी तीन ऑप्शंस हो सकता हो पढ़ाए हों। तो इसको हम बोलते हैं मेथड ऑफ एलिमिनेशन। मतलब जो चीज़ आप जानते हो आप उसको एलिमिनेट करके ये बता सकते हो कि इसका आंसर क्या होने वाला है। तो यहाँ भी वही चीज़ आपको करनी है, वो टेक्निक आपको अप्लाई करनी है, मेथड ऑफ एलिमिनेशन। तो देखिए बेटा, पहला अगर देखा जाए तो पहला कह रहा है ल्यूमेन पर वॉट. अगर हम स्पेसिफिक consumption की बात करें तो ल्यूमेन पर वॉट क्या है यार? ल्यूमेन पर वॉट की अगर हम बात करें तो ये क्या है? ये तो एक्चुअली एफिशिएंसी, lamp efficiency है। क्या है ये? lamp efficiency है। क्या है भाई ये? lamp efficiency है। तो ये तो ऑप्शन नहीं होगा, गलत हो गया।
दूसरा आते हैं lumen per metre square. Lumen per metre number of lumen को एफ से रिप्रेजेंट करेंगे, मीटर स्क्वायर मतलब एरिया है। तो यहाँ पर बताइए luminous flux per unit surface area क्या कहलाता है? यही तो इल्यूमिनेशन कहलाता है यार। तो ये तो हमारा क्या है, this is called as illumination, illumination. और इल्यूमिनेशन की यूनिट क्या होती है? लक्स या ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर। तो ये भी आपका ऑप्शन गलत है। नेक्स्ट आपका है ल्यूमेन पर स्टेरेडियन। यहां पर अगर देखा जाए तो ल्यूमेन का मतलब है ल्यूमिनस फ्लक्स, स्टेरेडियन का मतलब है ओमेगा, सॉलिड एंगल की यूनिट है ओमेगा। तो आपको पता है कि luminous flux per unit steradian क्या कहलाता है? ल्यूमिनस इंटेंसिटी कहलाता है। क्या कहलाता है भाई? ल्यूमिनस इंटेंसिटी, ल्यूमिनस इंटेंसिटी कहलाता है। और ये आपको पता है कि इसका यूनिट क्या होता है, इसका यूनिट होता है ल्यूमेन पर स्टेरेडियन, या इसी की यूनिट होती है कैंडेला, या इसको हम कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, सीडी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये भी ऑप्शन गलत हो गया। तो आप बताइए आंसर क्या होगा? आंसर आपका वॉट पर कैंडल पावर होगा। क्या होगा answer? Watt per candle power. तो ये बेटा आपको ध्यान में रखना है कि इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा वॉट पर कैंडल पावर। ये आपका हो जाएगा वॉट पर कैंडल पावर। तो यहाँ पे मुझे नहीं पता कि specific consumption क्या है, बट आंसर हमने बता दिया। तो यही है मेथड ऑफ एलिमिनेशन। तो अगर हम बात करें specific consumption होता क्या है, तो नाम से ही पता चल रहा है कंजप्शन, कि मतलब कि कोई भी लैंप कितना पावर क्या कर रहा है, कंज्यूम कर रहा है with respect to the light radiating capacity of that lamp. मतलब अपनी लाइट रेडिएटिंग कैपेसिटी के रेस्पेक्ट में वो कितना पावर कंज्यूम कर रहा है ल्यूमिनस फ्लक्स को प्रोड्यूस करने के लिए। तो हम क्या बोल सकते हैं यहां पर, हम ये कह सकते हैं बेटा कि जो भी हमारा specific consumption है वो कितना होगा, it is the power input, power input to the lamp, to the lamp to its, to its candle power, to its candle power. किसमें मेजर करेंगे specific consumption को, measured in, measured in watt per candle power. किसमें मेजर करते हैं, वॉट पर कैंडल पावर में मेजर करते हैं। तो I think यहाँ पे आपको सारी चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी कि इल्यूमिनेशन क्या है, इसकी यूनिट है लक्स या lumen per metre square. Luminous intensity क्या है, कैंडेला इसकी यूनिट है या ल्यूमेन पर स्टेरेडियन। आई बराबर F by omega, illumination E बराबर एफ बाई ए।
फाइनली lamp efficiency क्या है? लैम्प पर वॉट, ल्यूमेन पर वॉट है lamp efficiency, और वॉट पर कैंडल पावर क्या होगा? Specific consumption होगा। चलिए बेटा अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? कह रहा है कि if any object looks more natural in artificial light, मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट जो है आर्टिफिशियल लाइट में काफ़ी नेचुरल दिख रहा, और अगर काफ़ी नेचुरल दिख रहा है तो उसका color rendering index पूछ रहा। यहाँ पर एक टर्म आया है color rendering index. क्या होता है color rendering index, इसको समझते हैं। इसको हम बोलते हैं C R I. Short form में क्या बोलते हैं इसको? C R I, colour rendering index. किसी भी लैंप का color rendering index ये बताता है कि वो ऑब्जेक्ट आर्टिफिशियल लाइट में कितना नेचुरल दिख रहा है with respect to day light. मतलब कभी भी आप देखो कि सपोज हम बात करते हैं कि, अ, कोई भी, अ, आप, अ, कोई आदमी को देखो, यार कोई आदमी है, जब आप उसको डे लाइट में देख रहे हो तो वो आदमी क्या होगा, नेचुरल दिखेगा। लेकिन जब इसी को आप आर्टिफिशियल सोर्स में देखो then हो सकता है कि वहाँ पर कुछ चेंजेस आए, तो कितना चेंज आ रहा है, वो किस तरीके का दिख रहा है, वो नेचुरल लाइट से कंपैरिजन में कैसा दिख रहा है, ये सारी की सारी चीज़ें हमें कौन बताता है, color rendering index. तो अगर कोई पूछे सी आर आई क्या है तो हम बोल सकते हैं C R I means, it means object. C R I means क्या है, हम ये बोल सकते हैं कि सी आर आई का मतलब क्या है। सी आर आई का मतलब है it tells, it tells how, how a light, a light source, how a light source will make an object, will make an object appear, object appear compared to, compared with, with natural, natural day light. मतलब किसी भी, ये क्या बताता है, ये हमेशा ये बताएगा कि कोई भी लाइट सोर्स किसी ऑब्जेक्ट को किस तरह से अपीयर करता है जब इसका कंपैरिजन हम नेचुरल डे लाइट में करते हैं या नेचुरल डे लाइट से करते हैं, तो ये किस तरह का उसको शो करता है। हमेशा ये ध्यान रखना कि अगर आपका हायर सी आर आई है, higher that means greater than 80 अगर आपका सी आर आई है, तो higher C R I means, higher C R I means object, object looks, looks more natural, more natural. Higher C R I का मतलब क्या है कि जब भी आपका सी आर आई 80 से ऊपर होगा, इसका मतलब आपका ऑब्जेक्ट क्या है, काफ़ी नेचुरल दिख रहा है। उसके साथ साथ अगर देखा जाए तो अलग-अलग लैंप्स के लिए अलग-अलग सी आर आई होता है। जैसे कुछ इंपॉर्टेंट लैंप्स हैं जहाँ पे मैं उनका सी आर आई मेंशन करूँगा। सी एफ एल की अगर बात करें तो सी एफ एल का जो सी आर आई होता है वो सी आर आई हमेशा अस्सी से, 80 से 90 के बीच में होता है, मतलब ऑब्जेक्ट इसमें भी काफ़ी नेचुरल दिखता है।
दूसरा अगर हम बात करें कि इनकैंडेसेंस, इनकैंडेसेंस या आपके हेलोजन लैंप हैं, हेलोजन लैंप है, तो यहाँ पर जो सी आर आई होता है वो सी आर आई जो है वो हंड्रेड होता है बेटा। ध्यान रखना, इनकैंडेसेंट या हेलोजन लैंप के लिए जो सी आर आई होता है वो हंड्रेड होता है, और हंड्रेड सी आर आई करने का मतलब क्या है, ये परफेक्ट आपको दिखेगा, मतलब जैसा आपको डे लाइट में दिख रहा है उसी तरीके का आपको ऑलमोस्ट आर्टिफिशियल लाइटिंग में भी दिखेगा। सोडियम वेपर लैम्प का अगर देखें सी आर आई तो हमेशा कम होगा। सोडियम वेपर लैम्प के लिए सी आर आई देखें, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ ऊपर sodium vapour lamp. Sodium vapour lamp का अगर हम सी आर आई देखें तो इसका जो सी आर आई होगा वो लगभग लगभग बीस से तीस होगा, मतलब ज़्यादा नेचुरल इसमें ऑब्जेक्ट आपको नहीं दिखता है, ठीक है, नेचुरल आपको ज़्यादा नहीं दिख पाता है। क्लियर? तो चलिए आते हैं नेक्स्ट अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे बेटा क्या कह रहा है कि एक लैंप है 500 वॉट का, numerical क्वेश्चन है, कुछ numerical क्वेश्चंस भी इल्यूमिनेशन में आपको आते हैं और ये नॉर्मली numerical क्वेश्चंस आपके लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन पे बनते हैं, इल्यूमिनेशन के नियम पे, जहाँ पे दो लॉ दिए गए हैं, इनवर्स स्क्वायर लॉ और उसके साथ साथ लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। तो यहाँ पर अगर हम देखें कि क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक लैंप है 500 वॉट का हैविंग एमएससीपी, इसका मीन स्फेरिकल कैंडल पावर दिया हुआ है, एमएससीपी कितना दिया हुआ है, दिया हुआ है एक हज़ार, is suspended two metre above the working plane. मतलब यहाँ पर अगर देखा जाए तो ये आपका एक लैंप है और ये वर्किंग प्लेन है और ये लैंप कितना ऊपर सस्पेंडेड है वर्किंग प्लेन से, दो मीटर। तो इसकी जो हाइट है वो हाइट हमें दी हुई है दो मीटर। अब ये कह रहा है कि इसका इल्यूमिनेशन हमें एग्जैक्टली इसके लैंप के नीचे वर्किंग प्लेन पर बताना है। तो मान लिया ये पॉइंट ए है, तो हमें निकालना है इल्यूमिनेशन एट पॉइंट ए। तो हम बात करेंगे यहाँ पर अगर देखें कि illumination, illumination at point, at point A, E A बराबर कितना होगा, ई ए बराबर होता है आई बाई एच स्क्वायर। कितना होगा, आई बाई एच स्क्वायर। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो कितना कैंडल पावर है, यहाँ पे आई क्या है, कैंडल पावर है। कैंडल पावर कितना है बेटा, एक हज़ार डिवाइडेड बाई डिस्टेंस कितना है, यहाँ पर अगर हाइट देखें तो दो मीटर है, तो दो का स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा चार, मतलब कितना ढाई सौ लक्स आ जाएगा। ध्यान रखना ढाई सौ lux, candle power per metre square क्या हो जाएगा, लक्स। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा दो सौ पचास लक्स। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। क्लियर है बेटा, ये चीज़ आपको क्लियरली ध्यान में रखनी है। और ये जो हमने लिखा है कि illumination at point A I by H square, ये कैसे आया है, laws of illumination से आया हुआ है। क्लियर, कोई भी दिक्कत यहाँ पे नहीं होगी। अगर आप हाइट चार मीटर कर दो तो चार मीटर जैसे ही हाइट कर दोगे, that means height को दो गुना बढ़ाओगे तो हाइट को दोगुना बढ़ाने का मतलब क्या है कि इल्यूमिनेशन क्या हो जाएगा, वन बाई फोर्थ हो जाएगा। तो ये अब कितना हो जाएगा, one point one by fourth हो जाएगा, मतलब सिक्सटी टू पॉइंट फाइव हो जाएगा। तो ध्यान रखना है कि इल्यूमिनेशन जो होता है, ये चीज़ ध्यान रखना है कि illumination is inversely proportional to what, inversely proportional to one upon D square, जहाँ पे डी क्या है, डिस्टेंस है उस पॉइंट का उस लैम्प के बीच, उस between these two lamp and the working plane, जो point on the working plane है उसके बीच का डिस्टेंस है। तो इल्यूमिनेशन हमेशा प्रोपोर्शनल होता है वन बाई डी स्क्वायर के। क्लियर है? नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आते हैं। अगला क्वेश्चन थोड़ा सा यहाँ पे समझने वाला है। सौ वाट का लैंप है हैविंग एमएससीपी, इसका एमएससीपी कितना है एक हज़ार, तो हमें पता चल गया कि एमएससीपी बराबर कितना है एक हज़ार। इस suspended three metre above the working plane. अगर मैं बात करूं बेटा, ये आपका वर्किंग प्लेन है, इस वर्किंग प्लेन से वो क्या है, तीन मीटर ऊपर आपका एक बल्ब है। तो नॉर्मली हम इसको as a point source treat करते हैं, तो ये कितना ऊपर है, ये तीन मीटर हो गया। अब ये कह रहा है calculate the illumination at point on the working plane which is four metre away from the point directly below the lamp on the plane. हमें ये पूछ रहा है कि हमें एक इल्यूमिनेशन बताना है उस पॉइंट पे जो पॉइंट लैम्प के नीचे जो वर्किंग प्लेन है उससे चार मीटर की दूरी पर है। तो ये डिस्टेंस आपको दिया हुआ है कितना है, चार मीटर। तो हमें इस पॉइंट पे मान लिया ये पॉइंट क्या है, ये पॉइंट ए है और इसी पॉइंट पर इल्यूमिनेशन बताना है। तो आप बताइए ये अगर चार मीटर है बेटा, ये कितना है, ये तीन मीटर है, तो यहाँ पर अगर हम ये लाइन देखें तो ये लाइन कितनी हो जाएगी, ये आपकी हो जाएगी पाँच मीटर। रीजन कैसे है, अगर देखा जाए तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, ये आपका, ये आपका परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा बेस, इस एंगल थीटा के लिए, इस एंगल थीटा के लिए ये क्या है बेस और ये क्या है परपेंडिकुलर। तो यहाँ पर ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा अंडर रूट थ्री का स्क्वायर प्लस फोर का स्क्वायर, तो ये कितना आ जाएगा पाँच। तो ये वाला जो पॉइंट है ओ ए, अगर मैं ये पॉइंट ओ मान लूँ, ये ए, तो ओ ए बराबर इतना हो जाएगा, तो ओ ए की लेंथ कितनी आ जाएगी, पाँच मीटर आ जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पे पाइथागोरस थ्योरम से हमें पता चल गया कि इस लैम्प से इस पॉइंट जो वर्किंग प्लेन पे है उसकी दूरी कितनी है, उसकी दूरी हो गई पाँच मीटर। तो अगर हमें निकालना हो इल्यूमिनेशन, इल्यूमिनेशन क्या निकालना है, illumination at point, at point A कितना हो जाएगा, ई ए बराबर आपको पता है लैम्बर्ट कोसाइन लॉ से कितना हो जाएगा ये आई डिवाइडेड बाई, ये डिस्टेंस हमने मान लिया डी, तो D square into cos theta. याद रखना है हमेशा लैम्बर्ट कोसाइन लॉ क्या कहता है कि illumination is proportional to the cos of theta, जहां पे थीटा क्या है उसके पॉइंट और उसके परपेंडिकुलर के बीच का डिस्टेंस है। मतलब वो लाइन जो कि पॉइंट को ज्वाइन करे हमेशा बल्ब या लैम्प से, और उसके परपेंडिकुलर, लैम्प के परपेंडिकुलर एक वर्किंग प्लेन पे डाल दो, उसके बीच का क्या है, डिस्टेंस है। और हमेशा ध्यान रखना है कि जो इनवर्स स्क्वायर लॉ है वो E proportional to one upon D square. तो हम ये कह सकते हैं बेटा यहाँ पर कि ई ए बराबर कितना, I by D square into cos theta हो जाएगा। आई आपको पता है, आई कितना है, एम एस सी पी दिया हुआ है एक हज़ार डिवाइडेड बाई डी स्क्वायर, यहाँ पे पाँच है तो पाँच का स्क्वायर। कॉस थीटा क्या होगा, तो यहाँ पर इस ट्रायंगल में अगर आप देखिए, सपोज ये बी है तो हम ये बोल सकते हैं कि in triangle O B A cos theta बराबर कितना होगा, कॉस थीटा बराबर base by perpendicular, base by hypotenuse, मतलब आधार बटा कर्ण, तो आधार कितना है तीन, कर्ण कितना है, कर्ण है पाँच, तीन बटा पाँच आ जाएगा, तो थ्री बाई फाइव। तो यहाँ पे आप इसको कट कर दोगे यार, ये कितना हो जाएगा पच्चीस, तो ये चालीस, ये आपका फोर्टी आ जाएगा, ये कितना एट टाइम्स चला जाएगा, that means ये कितना आ जाएगा ट्वेंटी फोर लक्स, यही आपका आंसर होगा। तो आंसर यहाँ पे क्या है, ऑप्शन बी, ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर है, ट्वेंटी फोर लक्स आ जाएगा। क्लियर है? तो दो चीज आपको ध्यान में रखनी है, क्या-क्या चीजें हैं यहाँ पर, दो चीजें आपको ध्यान में रखनी है। पहला चीज आपको ध्यान रखना है बेटा नोट में, पहली चीज inverse law of illumination, law of illumination. अगर हम बात करें कि लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन में दो तरह के नियम हैं, कौन-कौन से नियम है यार, दो तरह के नियम है। पहला क्या है, law of inverse square, law of inverse square. पहला नियम क्या है, law of inverse square. Law of inverse square क्या कहता है, ये कहता है कि illumination is inversely proportional to D square. Illumination is inversely proportional to D square, मतलब जो किसी भी सरफेस पे जो इल्यूमिनेशन होता है वो हमेशा सरफेस और सोर्स के बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। सरफेस और सोर्स के बीच के स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल, बीच के डिस्टेंस के स्क्वायर का इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। और दूसरा क्या है, दूसरा आपका है लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। क्या है, लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। और लैम्बर्ट कोसाइन लॉ क्या कहता है कि जो इल्यूमिनेशन है वो हमेशा कॉस थीटा के क्या है, प्रोपोर्शनल है। It is proportional to the cos theta. इसी को हम बोलते हैं लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। तो हम ये कह सकते हैं कि illumination on any surface is proportional to the cosine of angle between direction of the incident flux and perpendicular to the area, E proportional cos theta. ये दोनों चीज हम बाद में लिख देंगे, अभी के लिए आपको बस केवल और केवल इसका आंसर देना है। क्लियर है? ये चीजें हम लास्ट पे लिख देंगे।
चलिए नेक्स्ट अगला क्वेश्चन आते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन काफ़ी अच्छा है, यहाँ पे बाकी depreciation factor का भी कॉन्सेप्ट है और utilization factor का भी कॉन्सेप्ट है। क्या कह रहा है यहाँ पर अगले क्वेश्चन में आप देख सकते हो। अगले क्वेश्चन में कह रहा है कि एक रूम है जिसका एरिया जो है वो दिया हुआ है, वो एरिया कितना है बेटा, टेन इंटू थर्टी। तो अगर मैं बात करूं कि इस रूम का जो एरिया होगा वो एरिया कितना होगा, टेन इंटू थर्टी बराबर तीन सौ मीटर स्क्वायर का इसका एरिया हो गया। Is illuminated by ten lamps, कितने लैंप है यहाँ पे, दस लैम्प, सौ वॉट ईच, और जिनकी एफिशिएंसी कितनी है, बारह ल्यूमेन पर वॉट। मतलब अगर एक वॉट पे देखें एफिशिएंसी तो ये एक वॉट पे कितना ल्यूमेन प्रोड्यूस कर रहा है ल्यूमिनस फ्लक्स, बारह ल्यूमेन। तो अगर सौ वाट का है तो कितना हो जाएगा, तो हम यहां पर अगर टोटल नंबर ऑफ ल्यूमेन देखें, टोटल नंबर ऑफ ल्यूमेन तो बराबर कितना, तो यहां पर अगर देखा जाए तो दस लैंप हैं, सौ वॉट ईच है और एफिशिएंसी कितनी है बारह, तो ये टोटल कितना आ गया बारह हजार ल्यूमेन। क्लियर है, ये कैसे आया, पर वॉट कितना है, पर वॉट बारह ल्यूमेन है, तो सौ वाट पे कितना बारह सौ ल्यूमेन आ गया। और कितने ऐसे लैंप हैं, दस लैंप हैं, तो बारह सौ गुणे दस मतलब ये बारह हजार ल्यूमेन हो गया। क्लियर है। अब बात करते हैं यहां पर बेटा, assuming depreciation factor is 1.5 and utilization factor is 0.5। तो अगर मैं बात करूं कि utilization factor कितना है, 0.5 है, इसका मतलब क्या है, इसका utilization factor हमने आपको बताया था कि कितना ल्यूमेन आपके वर्किंग प्लेन पे पहुंच रहा डिवाइडेड बाई कितना ल्यूमेन लैंप के द्वारा इमिट हुआ। तो लैंप के द्वारा इमिट कितना ल्यूमेन है, बारह सौ ल्यूमेन है, लेकिन ये सारा का सारा क्या वर्किंग प्लेन पे पहुंच रहा है, नहीं। लैंप ने टोटल ल्यूमेन कितना दिया, बारह सौ, बारह हजार, लेकिन ये सारा ल्यूमेन आपके वर्किंग प्लेन पे नहीं आ रहा है बेटा। और अगर वर्किंग प्लेन पे नहीं आ रहा है ये सारा ल्यूमेन, तो इसका मतलब कि कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, हमेशा utilization factor क्या है, utilization factor ये बताता है कि यार जो है टोटल जो लैम्प ने इमिट किया उसका कितना ल्यूमेन कहाँ पहुंचा आपके वर्किंग प्लेन पर। तो हम यहाँ पे निकाल सकते हैं कि number of lumen, lumen on working plane, working plane, तो वर्किंग प्लेन पे कितना हो जाएगा 0.5 utilization factor इनटू कितना बारह हजार, क्योंकि बारह हजार क्या है, टोटल ल्यूमेन है, तो कितना हो जाएगा ये लगभग लगभग आपका आ जाएगा छह हजार ल्यूमेन। तो एक चीज आप समझ रहे हो कि यहां पर अगर आप देखो तो लैंप ने बारह हजार ल्यूमेन इमिट किया, लेकिन वर्किंग प्लेन पे कितना आया, इसका आधा, केवल पचास परसेंट, छह हजार ल्यूमेन वर्किंग प्लेन पे आया। और यही ल्यूमेन अगर देखें तो इसमें कुछ ना कुछ क्या हो रहा है, डेप्रीशिएशन हो रहा है। तो अगर हम बात करें depreciation factor कितना है, तो depreciation factor अगर देखा जाए तो ये 1.5 दिया हुआ है। इसका मतलब क्या है, मैंने आपको ऑलरेडी बताया है बेटा कि depreciation factor होता क्या है। हमने बोला कि depreciation factor होता है कि इनिशियल स्टेज पे कितना इल्यूमिनेशन आपको वर्किंग प्लेन पे मिला डिवाइडेड बाय अल्टीमेट इल्यूमिनेशन किसी भी मोमेंट पे वर्किंग प्लेन पे कितना है। तो अगर देखा जाए कि वर्किंग प्लेन पे कितना ल्यूमेन है, 6000। वर्किंग प्लेन पे कितना ल्यूमेन आया, 6000। लेकिन अगर हम बात करें कि इसका depreciation factor कितना है, 1.5, तो इनिशियल स्टेज पे कितना रहा होगा, हमें depreciation factor से मल्टीप्लाई कर देना होगा। तो हम बात कर सकते हैं यहां पर नंबर ऑफ ल्यूमेन या lumen, number of lumen at initial stage, at initial stage, at initial stage बराबर कितना, depreciation factor इंटू 6000। तो ये कितना आ जाएगा बेटा, ये आपका आ जाएगा 1.5, तो ये 9000 आ जाएगा। कितना आ जाएगा, 9000 आ जाएगा। या आप ऐसे भी कर सकते हो, आप इसको कंफ्यूज मत हो, ये नंबर ऑफ ल्यूमेन नहीं होता है, नंबर या इल्यूमिनेशन होता है। क्लियर है? तो ये हम बाद में डिस्कस करेंगे, अभी इसको इतना अभी समझो आप। क्या समझना है इसमें कि आपको ये पता चल गया कि utilization factor अगर 0.5 है तो टोटल बल्ब ने 12000 ल्यूमेन दिया, 0.5 अगर है तो हमें कितना वर्किंग प्लेन पे मिला, 6000 ल्यूमेन। तो वर्किंग प्लेन पे कितना आ रहा है बेटा, वर्किंग प्लेन पे आ रहा है 6000 ल्यूमेन। और अगर वर्किंग प्लेन पे 6000 ल्यूमेन आ रहा, वर्किंग प्लेन का एरिया 300 मीटर स्क्वायर है, तो इल्यूमिनेशन क्या हो जाएगा, illumination, illumination, illumination on working plane, on working plane कितना हो जाएगा, दैट इज इक्वल्स टू, हमेशा जब भी बात करेंगे इल्यूमिनेशन ऑन वर्किंग प्लेन तो इल्यूमिनेशन क्या होता है, नंबर ऑफ ल्यूमेन कितना है वर्किंग प्लेन पे 6000 बटे एरिया कितना है बेटा 300, तो ये कट जाएगा, ये कितना आ जाएगा, दो जीरो कैंसिल, ये आ जाएगा 20 लक्स। कितना आया ये, ये टोटल आ गया हमारे पास 20 लक्स। लेकिन ये 20 लक्स आंसर नहीं है, बिकॉज यहाँ पे कुछ ना कुछ डेप्रीशिएशन है। तो अगर हम बात करें कि डेप्रीशिएशन कितना है, तो यहीं पे मैं एक जगह आपको नोट करके बता रहा हूँ बेटा, यहाँ पे यहीं पे मैं नोट करके बता रहा हूँ, ये ध्यान दीजिएगा। हम बात कर रहे हैं कि हमें पता है depreciation factor कितना है 1.5, और depreciation factor क्या होता है, illumination on the working plate at initial stage divided by illumination on the working plane at any moment. तो यहाँ पर अगर देखा जाए कि हमें कैलकुलेट करना है illumination, illumination at initial stage, at initial stage बराबर कितना 1.5 पॉइंट फाइव इंटू ट्वेंटी, तो ये कितना हो जाएगा 30 लक्स। क्लियर है? तो आंसर हमारा क्या होगा? हमारा आंसर होगा 30 लक्स या ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर। यही हमारा आंसर हो जाएगा। हो सकता है कि ऑप्शन में एग्जाम में ये आपको यहाँ पे 20 लक्स भी दे दे और 20 लक्स दे दे तो आप यहाँ पे आंसर गलत कर सकते हो, बिकॉज आपको depreciation factor को भी कंसीडर करना होगा। ध्यान रहेगा बेटा, आई थिंक इसमें कोई भी दिक्कत आपको नहीं होनी चाहिए। किस तरह से हमने कैलकुलेशन किया है, हमें ये पता है कि जो लैंप है वो है 100 वाट का और इफिशियंसी उसकी है 12 ल्यूमेन पर वाट, मतलब एक वाट पे 12 ल्यूमेन, तो 100 वाट पे कितना 1200 हो जाएगा। ऐसे कितने लैंप है, 10 लैंप है, तो टोटल ल्यूमेन कितना हो गया 12000। इल्यूमिनेशन निकालना है तो क्या होता है, number of lumen divided by area. तो अगर हम बात करें कि क्या ये टोटल ल्यूमेन्स वर्क सरफेस या वर्किंग प्लेन पे है, नहीं, ये बल्ब इमिट कर रहा है। वर्किंग प्लेन पे कितना आया, utilization factor से मल्टीप्लाई कर दो, तो वर्किंग प्लेन पे कितना आ गया पॉइंट फाइव इंटू बारह हज़ार मतलब छः हज़ार ल्यूमेन। और अगर वर्किंग प्लेन पे 6000 ल्यूमेन आया तो इसको एरिया से डिवाइड कर दोगे तो 20 लक्स। तो ये 20 लक्स हमें पता चल गया कि ये हमारा अल्टीमेट, ये हमारा क्या है, ये हमारा अल्टीमेट इल्यूमिनेशन है at any moment on the working plane. But depreciation factor भी मेंशन हुआ है, इसका मतलब हमें बताना होगा अब illumination on a working plane at initial stage. तो इनिशियल स्टेज पे इल्यूमिनेशन कितना होगा, पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर दो 20 से, तो कितना हो जाएगा यहाँ पर 20 इंटू वन पॉइंट फाइव मतलब 30 लक्स। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर 30 लक्स हो जाएगा। क्लियर है, 30 लक्स या 30 ल्यूमेन पर मीटर स्क्वायर। तो आज के लिए बेटा इतना ही और इतनी ही चीज़ें हमें डिस्कस करनी थी। तो आज की क्लास में अगर देखा जाए तो हमने क्या-क्या चीज़ें डिस्कस की। हमने आज की क्लास में आपको डिस्कस किया कि एमएससीपी क्या होता है, mean spherical candle power. Mean spherical candle power क्या है, ये मीन कैंडल पावर होता है in all the direction. MSCP बराबर कितना होगा, <coughs> सॉरी, एमएससीपी अगर शुरू से देखा जाए तो ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर ली हैं और आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। गायत्री मंत्र की तरह, हनुमान चालीसा की तरह, किसी भी तरीके से याद रखना है बेटा। रिडक्शन फैक्टर क्या होता है, एमएससीपी और एमएचसीपी का रेशियो होता है। एमएससीपी क्या होता है, मीन स्फेरिकल कैंडल पावर, मतलब सभी डायरेक्शन में जो एवरेज कैंडल पावर होता है ये बराबर कितना होता है, number of lumen upon four pi. MHCP क्या होता है, मीन हॉरिजॉन्टल कैंडल पावर होता है, मतलब हॉरिजॉन्टल सरफेस पे या प्लेन पर सभी दिशाओं में जो एवरेज कैंडल पावर है। M H S C P क्या होता है? Mean hemispherical candle power number of lumen upon two pi होता है। lamp efficiency lumen per watt में दी जाती है, इसको रेडिएंट एफिशिएंसी भी कहते हैं। maintenance factor की जो वैल्यू होती है पॉइंट फाइव से पॉइंट एट होती है। Utilization factor less than one होता है, मतलब ये बताता है कि कितना ल्यूमेन आपके रीच कर रहा वर्किंग प्लेन पे डिवाइडेड बाई लैम्प द्वारा कितना ल्यूमेन इमिट हुआ। space height ratio ये हमेशा बताता है स्पेस मतलब दो लैम्प के बीच का डिस्टेंस डिवाइडेड बाई उसकी mounting height from the working plane. Depreciation factor या रिफ्लेक्शन फैक्टर क्या है? Reflected wave upon incident wave. Depreciation factor maintenance factor का अपोजिट होता है, इसकी वैल्यू 1.25 से 2 तक वेरी करती है। waste light factor अगर देखा जाए तो ये बताता है कि किसी भी एरिया को एलिमिनेट करने के लिए कितने ल्यूमेन की प्रैक्टिकली ज़रूरत है डिवाइडेड बाय थ्योरेटिकली हमने कितना सेम एरिया पर कैलकुलेशन किया था ल्यूमेन का। Waste light factor irregular object के लिए 1.5 होता है एंड फॉर रेक्टेंगुलर एरियाज 1.2 होता है। फिर हमने बताया कि एक्सेसिव लाइट जो होती है which causes discomfort to the human eye और आई फटीग या इंटरफेरेंस इन विजन, इसी को हम glare कहते हैं। ल्यूमिनेंस या brightness की यूनिट होती है क्या? हमेशा इसकी यूनिट जो होती है वो कैंडल पर मीटर स्क्वायर होती है या लैम्बर्ट, एक लैम्बर्ट बराबर एक ल्यूमेन पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। अगर हम बात करें ल्यूमिनेंस या brightness क्या है, ये भी एक ल्यूमिनस फ्लक्स है जो कि सोर्स या सरफेस के द्वारा इमिट होता है per unit projected area. Next अगर हम बात करें कि यहाँ पर अगला, अगला हमने डिस्कस किया specific consumption. Specific consumption को हम मेजर करते हैं वाट पर कैंडल पावर में। नेक्स्ट उसके बाद हमने डिस्कस किया है C R I colour rendering index. ये बताता है कि कोई भी ऑब्जेक्ट नेचुरल डे लाइट की तुलना में किस तरह से अपीयर हो रहा है, किस तरह से ये दिख रहा है। तो हायर अगर सी आर आई है ग्रेटर देन 80 तो ऑब्जेक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा नेचुरल दिखता है। सी एफ एल का सी आर आई 80 से 90 के बीच होता है। हैलोजन या इनकैंडेसेंट बल्ब का जो सी आर आई होता है वो 100 होता है। दैट मीन्स ऑब्जेक्ट आपका परफेक्ट जो है वो नेचुरल डे लाइट की तरह ही दिखेगा। और सबसे कम जो सोडियम वेपर लैम्प के लिए सी आर आई जो है वो 20 से 30 है यहाँ पर। नेक्स्ट उसके बाद हमने देखा कि इल्यूमिनेशन क्या है। इल्यूमिनेशन में अगर देखा जाए तो जो इल्यूमिनेशन है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है वन अपॉन डी स्क्वायर के। इसी को हम बोलते हैं इनवर्स, इनवर्स स्क्वायर लॉ। क्या बोलते हैं? Inverse square law. और दूसरा एक होता है कि illumination is proportional to cos theta. यहाँ पर इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। क्या बोलते हैं बेटा? इसको बोलते हैं लैम्बर्ट कोसाइन लॉ। तो ई प्रोपोर्शनल कॉस थीटा और एक होता है E proportional one by D square. अगर आप इन दोनों को कंबाइंड मिला दो तो यही आपका लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन होता है। और लॉ ऑफ इल्यूमिनेशन के अकॉर्डिंगली जो इल्यूमिनेशन होता है I by D square cos theta होता है। तो इस पर हमने दो तीन क्वेश्चन भी सॉल्व किए।
तो आज के लिए इतना ही बेटा, मिलते हैं अगले एपिसोड में एक नए उत्साह और नए उमंग के साथ। तो यहाँ पर जो इल्यूमिनेशन का पहला पार्ट है, जैसा कि आप देख रहे थे उसके फ्रंट पेज पे या थंबनेल पे भी, पहला part general term used in illumination खत्म होता है। अगली क्लास, कल की क्लास में हम डिस्कस करेंगे different types of electric lamps के बारे में, जहाँ पे हम डिफरेंट लैम्प्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, उनकी लाइफ स्पैन, उनकी ल्यूमिनस एफिशिएंसी, उसके साथ साथ उनका एप्लीकेशन और उनके कलर। तो ये सारे के सारे एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस हैं, तो इनको आप और अच्छे से पढ़िएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.